Hello friends and welcome to my channel Neetu special kitchen. Friends आज मैं आपको आम पापड़ बनाना बताऊंगी। आजकल आम का season है और इन दिनों आम सबके घर पे easily मिल जाते हैं, तो इसीलिए हम लोग आज आम पापड़ बनाएंगे। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। तो Friends इसके लिए मैंने लिए हैं 700 ग्राम आम। मैं इनको छील लूँगी। छीलने के बाद इनकी गुठली जब निकालूंगी उसके बाद ये 500 ग्राम आम बच जाएंगे। और 100 ग्राम चीनी ली है और आधा चम्मच काली मिर्च ली है। अब मैं इनको छील लेती हूँ और उसको मिक्सी में पीस लेती हूँ। Friends अब मैंने ये सारे आम काट कर मिक्सी में डाल लिए हैं। अब मैं इसको पीस देती हूँ। इसको बिल्कुल बिना पानी के पीसना है हम हमें बिल्कुल एक बूंद भी पानी नहीं डालना है। देखिए Friends अब ये पीस चुका है। ये देखिए अब ये अच्छी तरह पिस चुका है। इसमें ये गुठली नहीं रहनी चाहिए बीच में कोई भी। यदि इसमें कोई गुठली रह जाती है तो आप इसे और बारीक पीस लें। और हम अब अब इसको एक फ्राई पैन में या छोटी कढ़ाई में डाल लेते हैं सारे। अब हम लोग इसमें आधा चम्मच काली मिर्च और 100 ग्राम चीनी डालेंगे और गैस पर मीडियम आंच में लगभग 15 से 20 मिनट तक इसको पकाएंगे। Friends हम लोग इसको लगभग 5 से 10 मिनट तक ऐसे ही चलाते रहेंगे। अब देखिए आप ये कितना टाइट होता जा रहा है। आप लोग इसे ध्यान से चलाएं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हाथ पर छींटे डालता है, तो आप इसे अपने हाथ बचा कर चलाएं। हम इसे 5 से 10 मिनट तक और चलाएंगे। देखिए Friends ये कितना टाइट हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट लेंगे। इसको मैंने घी से ग्रीस कर लिया है पूरा अच्छी तरह। इस पर देखो घी लगा हुआ है। अब मैं ये सारा मिश्रण इसमें डाल दूंगी और 2-3 दिन के लिए धूप में रख दूंगी। बिल्कुल कैड़ी धूप में इसको सुखाना है। उसके बाद 2-3 दिन बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि ये आम पापड़ कैसा बना है। देखिए Friends अब ये 2-3 दिन की धूप के बाद ये टाइट हो चुका है। अब मैं इसको चक्कू की सहायता से धीरे धीरे उतार लूँगी। ये देखिए अब मैं इसके पीसीस काट लूँगी। आप इसको ट्राई करें, एक बार देखें कि आपको ये कैसा लगता है। Friends अब मैंने इसको सर्व कर लिया है। ये एकदम मार्केट के जैसा बनता है। आप एक बार इसे घर में ट्राई करें। आप चाहें तो इसको एक हफ्ते के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसे घर में ट्राई करें, बनाएं। इन दिनों आम भी इजीली मिल रहा है। और फिर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि ये आपको कैसी लगी। Thanks for watching.